आज मैं बात करने वाला हूं BSC 1st Year में Physical Chemistry के Most Important Questions की तो सीधे Questions पे आते हैं जैसे मैंने आपको और्गनिक के बताए थे इन और्गनिक के बताए थे आप Physical Chemistry यहां पर सेम चीज आपको पता है कि 5 Unit होती है 1st, 2nd, 3rd, 3rd, 4th, 5th अब आपको करना क्या है सबसे पहली बात आती है 1st Unit के अब देखो 1st Unit के अंदर दो भाग है एक भाग तो है Mathematical Concept Mathematical Concept और जो दूसरा पार्ट है वो है Liquid State Liquid State अब यहां पर सबसे पहली बात अगर आप Math के स्टूडेंट है तो Mathematical Concept आप असानी से कर सकते हो और अगर आप Bio के स्टूडेंट हो तो आप Liquid State वाला पार्ट कर सकते हो वैसे मैं सला तो यही दूँगा अगर आपने Mathematical Concept पढ़ा है तो Bio वाले स्टूडेंट भी Mathematical Concept वाला integration से एक probability से पूछा जाता है साथ में क्रम चे संचे से भी इसमें question पूछे जाते हैं तो किस तरीके के question ज्यादा आते हैं वह मैं आपको बता देता हूं जैसे आपको पूछ लिया गया इंडिया इंडिया के जो लेटर है इन से कितने वर्ड बनाए जा सकते हैं कितने सब्द बनाए जा सकते हैं ऐसे questions आप से पूछ सकता है इसके अलावा जैसे कोई सबी question आपको दे दिया जैसे आपको दे दिया Mathematics एक्जाम में Mathematics दे दिया जैपूर दे दिया राजस्थान दे दिया मतलब कुछ भी नाम दे दिया और आप से पूछ सकता है कि इनका क्रमचे बताओ combination बताओ permutation बताओ यह आप से पूछ सकता है या फिर आपके पास ऐसे question ज्यादा आते हैं कि आपको कुछ नहीं करना आपको simple simple से जो question है वह देखने है mathematical concept वाले भाग में से तो math वालों के लिए तो इतनी ज्यादा problem होनी ने चाहिए लेकिन आप जो बायो वाले हैं अगर वह यह वाला पार्ट पढ़ना जाते हैं तो यह जो वर्ड्स हैं कुछ इनमें कैसे निकाला जाता है जैसे मानलो इसमें एक दो तीन चार पांच वर्ड है तो five into four into three into two into one करत हैं तो math वालों के लिए तो यह पार्ट सरल है इसके लावा अगर कोई कहता है बिल्कुल ही कि सर बायो वाला स्टूटेंट की सर मैं mathematical नहीं कर सकता मुझे नहीं आते हालंकि mathematical वाले पार्ट में वह जो प्रोबिलिटी वाला भाग है और जो कॉम्बिनेशन पर्मूटेशन क्रम्चे संचे वाला भाग है उसका question अराम से कोई भी कर सकता है चाहे वह मैथ वाला हो चाहे बायो वाला हो और यहां पर जो इंटिग्रेशल डिफरेंश कि liquid state में से क्या किया जाए तो liquid state में सबसे पहली चीज में आपको बता दूँ है आपको यहां पर पढ़ना है liquid crystal के बारे में पढ़ना है कि liquid crystal क्या है लिकविड क्रिस्टल क्या है जैसे यह दो तरीके की होते है लिकविड क्रिस्टल यह आपको पता होगा लिकविड क्रिस्टल दो तरीके की होते है वह आपको पढ़ना है त्यक्या है इसके अलावा एक question और में बताता हूं लिकविड क्रिस्टल पढ़ना आप कर आता है। और घेट बोलते हैं इसके अलावा कड़ना में तो छोटा चुछिन में नियुक्विड ङए इस लोगे कि अमसी कोड़ना पढ़ चुका है तो तो यह कितने नंबर का यह देखो आपके दस मिनट का है दस मिनट में तयार कर सकते हो इस में से कर सकते हो पर सकते हैं इसके अलावा एक है ना चोटे-चोटे है पूइंट है फांच मिनट के फर्मोग्राफी अदर्मोग्राफी थर्मोग्राफी तदर्मोग्राफी सफर्मोग्रेत कर याonie करेंने कि लिए की इन वीधि काम में लेते हैं तोड़ा सा डिस्क्रिप्पडाइब को जो इलेक्ट्रिक घड़ी होती है और पैट्रल पर्म के जो मीटर होते हैं और जो भी मीटर वगेरा होते हैं गाड़ी के बाइक की मिटर होते हैं उनमें लिक्विड क्रिस्टल क्या होता है यह आपको पता है क्या होता है कि जब हम सोलिड को लिक्विड में चेंज करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि सोलिड लिक्विड में चेंज ना होकर एक मध्यवर्थी अवस्था में बदल जाता है जो ना तो सोलिड है और ना लिक्विड ह तो उसे हम बोलते है liquid crystal और इसके जो nematic और जो है हमारे पास वह इसके पढ़ना है cholesterol nematic तो यह हमारे पास किसकी बात हो गई पहले unit की बात हो गई simple सी है आप कर सकते हो कि लिए रहें अब इसके बाद मैं आप से बात करूंगा 50 unit की अब आप कहोगे सीधा 50 unit बिल्कुल 50 unit chemical kinetics अब देखो यहाँ chemical kinetics में आपके पास आपको क्या पढ़नी है जीरो और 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 फर्स्ट और इसके चांस अगर माल लीजे इसके चालिस चालिस असी परसंट चांस है तो सबसे जाद आती है जीरो और और फर्स्ट और रियक्शन आती है इनकी एवरेज लाइफ आती है इनका हाफ-लाइफ टाइम अर्ध आयू काल कैसे निकलता है जीरो कोटी के अभी किरिए आप पां पूछता है लेकिन जीरो और फर्स्ट और या सेक्ड और रियक्शन में से एक रियक्शन तो पूछेगा या तो इसकी समयकरन पूछेगा या इनका अर्ध आयूकाल हाफ-लाइफ टाइम पूछ सकता है इसका एक कोश्चन तो आपके पास यह है अगर आप यह तीनों पढ़ लेना chemical kinetics का कि इसको कौन-कौन से factors affect करते हैं जैसे कि temperature से क्या प्रभाव पढ़ता है प्रेशर से क्या प्रभाव पढ़ता है catalyst से क्या प्रभाव पढ़ता है पांच मिनिट का है और यह जो समीकरन है एक क्वेशन है आप सोल करके देख लेना इसके अलावा इसका ए अनरजी सक्रिय नुर्जा एक्टिवेशन एनरजी उसके अलावा ट्रांजिशन स्टेट थियोरी संक्रम नवस्ता सिधांत और एक टक्कर सिधांत कोलीजन थियोरी यह चार है यह चार टोपिक में है जिन में से आपके पास question पूछा जाएगा तो जहां तक मुझे पता है यह चार टोपिक में से ही कोई question पूछा जाता है यह चोटे-चोटे-चोटे टोपिक है आरेने समीकरन एक्टिवेशन एनरजी ट्रांजिशन स्टेट थियोरी संक्रम नवस्ता सिधांत और कोलीजन थियोरी पहला वाला पाट पढ़ो इसमें अगर आपको एक question तैयार करना है तो आप जीर ओडर फर्स्ट ओडर सेग्न ओडर reaction तक पढ़ लीजे इसकी समीकरन पढ़ लीजे एक्जाम में आती है दूसरा पार्ट पढ़ने की जुरूत ही नहीं है कि लिए इसके बाद किसकी बात करें यूनिट नंबर 3 की बात करते हैं तो यूनिट नंबर 3 में क्य नियम पढ़ने है तीन नियम है वह तीन नियम आपको पढ़ने है ठीक है तीन नियम आपको पढ़ने है एक आपको तीन नियम में से आपको एक नियम तो आपको मिलेगा तीन नियम में से एक नियम पक्का मिलेगा कोई नहीं रोक सकता ठीक है इसके बाद कि इसके बाद और तो आपको मिल सकती है और एक डिफैक्ट इन सोलिड इसमें क्या पढ़ें वही फ्रेंकल सोटकी अगर आपके नहीं आया है तो अगर आप यह तीन टोपिक पढ़ लेते हैं लोग क्रिश्टलोग्राफी तीन नियम है ब्रेक थियोरी और डिफैक्ट इन सोलिड तो आपका काम अराम से हो जाएगा आपको कोई जोड़ी नहीं पढ़ेगी ठीक है और अगर आप कहते हो कि थोटा सा और पढ़ना है एक तोपिक दो टोपिक और बताइए तो एक आप पाउडर मैथर पढ़ लिजिए पाउडर एक समय करन एक केसन डिफैक्ट इन सोलिड में आपको सोटक और फ्रेंकल और एक पाउडर मैथर पढ़ना है आपको और अगर आपको छोटा कोश्चन आता है तो मिलर और वाइस इंडाइस इस मिलर वैवाइस सूष्च कांग सारा नहीं बता रहा हूँ मैं एक कोश्चन तयार करना है एक कोश्चन तयार करना है आपको सिर्फ एक कोश्चन तयार करना है एक कोश्चन नहीं करना है आपको तो आप क्या करीजिए लोग क्रिस्टलोग्राफी पढ़ लीजिए ठीक है लोग क्रिस्टलोग्राफी संपारत की नहीं एक संफ मुंटनम आपका यहाँ पर पास होने का जुगारत हुआ यह बहुंद के नहीं ह् persona को देखों से अगलि यूनिट फॉर्थ यूनिट यह सोद्ध सटेटpper अब सब्सक्राइब काईशिय स्टेट जाएइस्टेस्टेट preciso क्या है सब्सक्राइब कौह एंट कैने तो चैणी पर भी पढ़के निकाल दीजिएंए फिर भी आपको काम करना है कल मैं कि वांडर वाल पढ़ लिजिए थे यह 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 दो तो में टोपिक है आपको गैसे स्टेट में पढ़ने पढ़ने हैं तो दो तो आपको पढ़ने पढ़ेंगें यह जिसमें से आपको कोच्चन मिलनेंगी उमीद है और भी कोश्चन आ सकते हैं लेकिन यह दो तो है इसके अलावा आपको क्या करना है इसके अलावा अगर आप चोईस में कोश्चन देखना चाहते हो तो छोटे-छोटे टॉपिक आपको पढ़ने पढ़ेंगे जैसे लिक्यूफिकेशन ओफ गैस द्रवी करन, गैसो का द्रवी करन, पढ़ना है गैसो का फम करन में आपको जूल मत आएपको पढ़ना है और चोटे-चोटे topic आपको पढ़ने है, short note आ सकता है, कौन-कौन से एक तो आ सकता है, collision number, mean free path, mean free path, कौन-कौन से topic है, collision number है, mean free path है, ठीक है, और इसके लावा क्या है, collision diameter है, यह चोटे-चोटे topic है, मैं सारे नहीं बता रहा हूँ, आपको पहले वाले भाग में तो यह ज़्यादा मिलने की उमीद है, इनमें से एक theory मिलने की उमीद है, आराम से मिलेगी, और यह दूसरा वाला भाग, अद्रीवी करन, collision number, mean free path, diameter, छोटी-छोटी-छोटी definition है, यह दो-दो लाइनों की, आपको दस मिनट भी नहीं लगेंगे, और यह लिक्वीफिकेशन में बस एक diagram है, और diagram के बाद उसके बारे में थोड़ा सा लिखना है, और यह लिक्वीफिकेशन ऑफ गयस हो जाएगा, ठीक है, यह हमारे पास कौन से unit होगा है, इसके बाद हमारे पास आती है, एक last unit बची है, हम 4th unit में क्या पढ़े है, ठीक है, तो देखो, 4th unit में पढ़ने के लिए मैं आपको बताता हूँ, देखो, 4th unit मुझे ऐसा लगता है, कि 4th unit बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सरल है, इसके 3 भाग है, unit के, 3-4 भाग दिये हूँ है, तो मेरे साब से आपको क्या करना चाहिए, मेरे साब से आपको, यह जो L in L, liquid in liquid, जिसके अंदर आपको दिया हूआ है, क्या, इमल्सन, यह question आपको पढ़ना चाहिए, इमल्सन क्या है, इमल्सी फाइर क्या है, वह आपको पढ़ना है, इमल्सन, ठीक है, इमल्सन क्या होता है, पानी में तेल मिला दो, मिल सकता है नहीं मिल सकता, तेल में पानी मिला दो, मिल सकता है नहीं मिल सकता, लेकिन फिर भी हम एक दूसरे को मिला रहे हैं, तो उसको इमल्सन बोलते हैं, पाईसी करन कैसे कराये जाता है, वो आपको पढ़ना है, तो ये इमल ये जो Kolide है को लाइड की application यह आपके पास अगर बुक है नोट सै जब आप बूक सवार लाश्ट में को लाइडता है कि काम अते हैं आकास में जो इंद्रद्रणुस बनता है वो कैसे कांज़ क Näता है दूर समुंद्र में जैसे मदब रेगिस्तान में हमको दिखाई देता है पानी कावास होना ऐसी बहुत सब्सक्राइब चोटे-चोटे कोश्चन्स हैं वह कोलाइड के ओपर डिपेंड करते हैं तो वह एप्लिकेसन है तो वह एप्लिकेसन हमको पढ़नी है पांच छे अप्ल पूछी जाएगे वैसे तो आप इसकी पूरी रिडिंग भी लगा लोगे तो कोई दिक्कर नहीं लगा सकते हो इसमें एक थोड़ा सा हाडी सुल्जे हाडी सुल्जे एक नंबर है और गोल्ड नंबर के नाम से भी जानते हैं इसको तो गोल्ड नंबर भी आप पढ़ सकते वरना वैसे तो आप चाहो तो इस यूनिट को पूरी रिडिंग लगा सकते हो सिंपल सी सरल सी यूनिट है तो इतना ही कहना है मुझे और अच्छे से तैयारी करना बैस्ट ओफ लग आगे के एक्जाम में भी आपकी हैल्प करते रहूंगा इसके लावा वही सेम चीज कहू प्राइस नहीं दिया हो तो कम से कम प्राइस में आपको करवानाचा हो श्क्राइब तो इसलिए bissल Bayet हमने बहुत कम में कोर्स अविलेबल करवाया पूरा कोर्स कराया है हर yuniversity के साथ से करवाया है चाहिए आपकी कोई सब्य यूणिवसिटी है राजिस्तान यह हर yuniversity के साथ से कोर्स कंप्लीट करवाय है और कोई help चाहिए हो तो तो आपको आप WhatsApp कर सकते हो, यह मेरे नंबर है, यह एक नंबर और है, आप WhatsApp करके पूछ सकते हो, यार, call उठा पाऊं, नहीं उठा पाऊं, क्योंकि बीजी रहता हूं, मैं वीडियो में, दिन बार, classes रहती है, online, offline, तो मैं बीजी रहता हूं, आम पर, school college में, तो आप call कर सकते मुझे, जब अगर मैं उठा लूँ तो आप WhatsApp पर छोड़ दीजे, मैं आप से contact कर लूँ है, जब भी मैं फिर यह हूं, तो इसके साथ मैं आप से व्जा लेता हूं, धन्यवाद्यू,